हेलो एवरीवन, वैसे काफ़ी दिनों से मेरे मोबाइल में पर्सनल कमेंट्स आ रहे थे कि kendriya vidyalaya में एक प्राइमरी टीचर की सैलरी क्या होती है, तो उसके लिए मैंने एक अलग से ये वीडियो बनाई हुई है। एक्चुअली सैलरी भी एक मोटिवेशन का कारण बन सकती है कि जिससे आपकी तैयारी में एक बाउंस मिल सकता है। तो चलिए जानते हैं कि kendriya vidyalaya में एक प्राइमरी टीचर की सैलरी क्या होती है। एक्चुअली ये मेरी सैलरी स्लिप है जो रिसेंटली सितंबर 2022 की है और मेरे तीन साल हो गए हैं kendriya vidyalaya में, तो ये प्राइमरी टीचर की तीन साल बाद जो सैलरी होगी वो है। चलिए देखते हैं। अभी ये जो सैलरी का बेसिक पे है, बेसिक पे जो होता है उसी पे पूरी सैलरी डिपेंड करती है। तो बेसिक पे ये है thirty eight thousand seven hundred, अड़तीस सात सौ। और जो एक फ्रेशर का जो बेसिक पे होता है वो मैं अभी आपको इसके बाद बताऊंगा, वो होता है पैंतीस चार सौ होता है। तो चलिए बेसिक पे ही पूरी सैलरी डिपेंड होती है। देखिए कैसे अड़तीस सात सौ रुपये क्या हो जाती है बेसिक पे। इसके बाद इसमें जो जुड़ता है डियरनेस अलाउंस, जो महंगाई भत्ता समय समय पर हर एक छः महीने में बदला जाता है परसेंट पे। तो बेसिक का ये चौंतीस परसेंट जो अभी वर्तमान में चल रहा है, रिसेंटली वैसे अभी चेंजेस हुए हैं थर्टी एट परसेंट, लेकिन ये अभी तक ये मिल रहा है। तो थर्टी एट, अड़तीस हज़ार सात सौ का चौंतीस परसेंट हुआ तेरह हज़ार एक सौ अट्ठावन, तो ये आपकी सैलरी में इंक्लूड होता है। इसके बाद kendriya vidyalaya में एक ट्रांसपोर्ट अलाउंस का भी प्रोविज़न है, तो ये अठारह सौ रुपये ये फिक्स मिलता है। तो ये ट्रांसपोर्ट अलाउंस कितना हो गया, अठारह सौ रुपये। और D A on T A, transport allowance का डी ए जो महंगाई भत्ता है ये थर्टी फोर परसेंट हो गया अठारह सौ का छः सौ बारह रुपये। इसके बाद H R A house rent allowance, house rent allowance वैसे जो होता है वो सिटी के अकॉर्डिंग होता है। वैसे मैं बता दूंगा कि कौन-कौन सी सिटी आती हैं। इसमें क्या होता है, एक्स, वाई और जेड सिटी के अकॉर्डिंग मिलता है। यदि छोटी सिटी है जेड तो उसमें मिलता है नाइन परसेंट बेसिक का, और एटीन परसेंट मिलता है यदि आपकी सिटी वाई है। और आपकी यदि पोस्टिंग एक्स सिटी में है, बड़े महानगर में है, तो वहाँ पे बेसिक का ट्वेंटी सेवन परसेंट आपको क्या मिलता है, H R A house rent allowance मिलता है, जो आपकी सैलरी में इंक्लूड होता है। और यदि आप गवर्नमेंट क्वार्टर, सरकारी क्वार्टर में रहते हैं तो आपको ये वाला जो है हाउस रेंट अलाउंस नहीं मिलता है, क्योंकि आप खुद एक, ए, गवर्नमेंट क्वार्टर पे रह रहे होते हो, सरकारी क्वार्टर में रह रहे होते हो। इसके बाद क्या होता है, ये मैनेजमेंट शेयर है सात हज़ार दो सौ साठ रुपये। अब ये क्या हुआ, ये इसमें क्या होता है, आपकी जो basic plus, basic plus DA का जो दस परसेंट है, ये क्या होता है, ये कटता है किसमें, ये कटता है आपका एनपीएस में। एनपीएस क्या होता है मैं अभी आगे समझाऊंगा इसको। ये जो टोटल क्या हो गया, अब आपकी ये जो टोटल ग्रॉस सैलरी होती है इन सब का टोटल होती है। कई लोग समझते हैं केवल जो ग्रॉस सैलरी होती है वो बेसिक होती है, नहीं, बेसिक के साथ जो अन्य सारे अलाउंस जो जुड़ते चले जाते हैं उसके बाद जो सैलरी बनती है वो ग्रॉस सैलरी होती है। इसलिए तीन साल बाद आपकी जो एक प्राइमरी टीचर की ग्रॉस सैलरी होती है पैंसठ हज़ार तेरह रुपये है अभी के। और हर बार जैसे अभी थर्टी एट परसेंट हो जाएगा डीए, तो ये सारे रेशियो चेंज हो जाएंगे और ज़्यादा हो जाएगी।
डिडक्शन जो होते हैं वो देख लेते हैं। इनकम टैक्स क्या होता है, ये डिपार्टमेंट के द्वारा अपने स्कूल के द्वारा काटा जाता है। कुछ लोग अलग अलग कटवाते हैं, पैंतीस सौ रुपये मेरा कटता है। वैसे ये ये जो इनकम टैक्स है, यदि आप सेविंग कर लेते हो मार्च के पहले पहले तक आप सेविंग कर लेते हो कुछ एलआईसी में डाल करके, म्यूचुअल फंड्स में डाल के, तो आपके ये सारे पैसे जो डिडक्शन है ये सारे आ जाते हैं आपके इनकम टैक्स जब आप फाइल करते हो। इसके बाद क्या है, के वी एस एम्प्लॉय वेलफेयर। इसमें एक वेलफेयर एक कम्युनिटी होती है, उसके लिए हमें ये देने होते हैं। किसी ग्रुप का मेंबर बनना पड़ता है जो हमारी मांगे रखता है, हमारे हित में कार्य करते हैं, वो एक वेलफेयर स्कीम होती है। इसके बाद जानते हैं N P S, N P S आपने सुना होगा, एक ओल्ड पेंशन स्कीम थी, ये थी न्यू पेंशन स्कीम। इसमें क्या होता है कि आपका जो बेसिक प्लस डीए, इस दोनों का प्लस बेसिक प्लस डीए, इसका दस परसेंट जो है आपका जाता है शेयर मार्केट में पैसा, और उतना ही उससे ज़्यादा ये आपका टेन परसेंट गया एनपीएस में और फोर्टीन परसेंट गवर्नमेंट आपके मिलाती है। तो टोटल जो पैसा आपका जो शेयर मार्केट में गया आपका ten percent basic plus DA के प्लस फोर्टीन परसेंट गवर्नमेंट ने मिलाया, ये पैसा आपका शेयर मार्केट में जाता है, धीरे धीरे बढ़ता रहता है। और जब लास्ट में जब आपका रिटायरमेंट होता है तब कुछ अमाउंट मिल जाता है, मैच्योरिटी अमाउंट, और कुछ अमाउंट का क्या हो जाता है आपकी ट्वेंटी ईयर तक उसकी सैलरी के फॉर्म में देते हैं। यही एनपीएस का कॉन्सेप्ट है। तो इस तरह टोटल डिडक्शन के बाद जो सैलरी बन के आती है ये है उनचास हज़ार आठ। वैसे ये डिडक्शन यदि मैं नहीं करवाना चाहूँ तो नहीं भी हो सकता है इनकम टैक्स का, तो ये सैलरी भी इसमें इंक्लूड हो जाएगी क्योंकि मैं इसकी सेविंग कर लूँगा। तो उनचास प्लस तीन आपकी लगभग क्या हो गई, fifty three, fifty two thousand के करीब आपकी तीन साल बाद जो के वी एस primary teacher की सैलरी होती है। और अभी थर्टी एट परसेंट जो डी ए हो गया है, अभी ये किसका डी ए है, ये है thirty four percent D A के हिसाब से सैलरी। अब क्या हो जाएगा थर्टी एट परसेंट, वो कैसे जुड़ेगा, बेसिक में ये जुड़ जाएगा thirty eight percent G D A, और कहाँ पे डी ए जुड़ेगा, हाँ इससे पूरा फ़र्क पड़ जाएगा सैलरी पे, तो थोड़ा और बढ़ जाएगी। तो कैसी लगी वीडियो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। और आप एक और देख सकते हैं कि ये जो मैट्रिक्स लेवल सिक्स के अंतर्गत आता है, जो kendriya vidyalaya जो पीआरटी हैं मैट्रिक्स सिक्स के आते हैं, जो टीजीटी हैं सेवन में आते हैं और पीजीटी एट में आते हैं। जो पीआरटी का पहला बेसिक पे होता है वो पैंतीस चार सौ होता है, अगले साल क्या हो जाता है छत्तीस पाँच सौ, फिर अगले साल सैंतीस छः सौ, जो कि मेरा है वो अड़तीस सात सौ है। इस तरह एक एक क्रम नीचे आप बढ़ते चले जाते हैं। टीजीटी में यदि हैं आप तो चवालीस नौ सौ बेसिक आएगा, और जो ग्रॉस है उसके अकॉर्डिंग आपकी सारे अलाउंस मिला करके आपकी ग्रॉस सैलरी बनती है। तो कैसी लगी आपको वीडियो कमेंट में ज़रूर बताइए। और आपकी कुछ सैलरी से लेकर के कोई भी डाउट है आपकी टीजीटी पीजीटी मैं अलग से भी वीडियो बना दूंगा, तो कृपया कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और इसी तरह मुझे सपोर्ट करने के लिए आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब भी कर लीजिए। And thank you so much.